पुरानी से पुरानी खांसी, जुकाम हो जाएगी बिल्कुल जड़ से ख़त्म। आपको क्या करना है, कच्चा पक्का अमरूद लेना है, बिल्कुल पका हुआ नहीं लेना है और उसको आग में भून देना है। आग आप जो चूल्हे में आग होती है वही आग ज़्यादा बेटर रहती है, गैस पर इसको नहीं भूनना है। जो आग चूल्हे पर होती है, जो उपलों की होती है, कंडों की आग होती है, उसमें ज़्यादा बेटर रहता है। जो हमारी जैसे शकरकंदी भूनते हैं ना, शकरकंदी, उसी तरह अमरूद को भूनना है और इसको ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, सिर्फ इसकी तासीर चेंज हो जाए इतना ही हमें इसको भूनना है, चार से पाँच मिनट। और देखिए अभी इसको चार पाँच मिनट बाद हम निकाल लेते हैं आग की भोपर से। ये देखिए इतना हमारा भून चुका है और देखिए खुशबू भी आ रही है इसके अंदर से। अगर ज़्यादा भून देंगे तो ये ख़राब हो जाएगा। अब इसको कपड़े की सहायता से इसकी राख को साफ़ कर लेते हैं। ये हमने कर लिया साफ़ और चाकू की सहायता से इसके तीन से चार पीस बना लेते हैं। और देखिए बिल्कुल गरम-गरम इसको काटना है और छोटे-छोटे पीस बना लेने हैं इस प्रकार से। बहुत ही ज़बरदस्त फार्मूला है खांसी का, जुकाम का, गले में खराश हो गई उसके लिए। ये इसको काट लिया है गरम-गरम। अब गरम-गरम पर इसको या तो आप सेंधा नमक ले सकते हो या फिर आप काला नमक ले सकते हो। हल्का सा बुरक करके इसको गरम-गरम आपको खा लेना है। दो तीन दिन अगर इस अमरूद को आप खाते हो तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, गले में खराश, जुकाम पुराना हो तो सभी इससे बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा। आपको ध्यान रखना है, अमरूद खाने के आधे पौने घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना पीना है। बहुत ही ज़बरदस्त है, आपको ऐसे यकीन नहीं होगा। अगर आप इसको खाते हो, अपनी बीमारी को ठीक करते हो, तभी आपको यकीन होगा। तो इस फार्मूले को ज़रूर आजमाएं।